thermistor का नाम तो आपने सुना होगा, लेकिन thermistor बहुत से इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स में काम आता है, लेकिन thermistor का यूज क्या है और ये कैसे काम करता है, इसको कैसे बनाया जाता है, ये सब चीज़ें के बारे में अगर आपको जानना हो तो ये वीडियो आपके काम का सकता है। मैं ए के अरोड़ा बात करते हैं Arora Easy Education में इलेक्ट्रॉनिक्स सीखो आसानी से सीरीज के अंदर पार्ट उन्नीस के अंदर thermistor की। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो thermistor. तो सबसे पहले मैं इसमें सिंबल दिखा देता हूँ आपको। ये सिम पहले तो इसके डायग्राम है, ये तीन टाइप के जो है उसमें दिखाए गए हैं। पहले वाला रॉड टाइप, दूसरे वाला डिस्क टाइप और तीसरे वाला ये आपका बीट टाइप कहलाता है। और thermistor का सिंबल जो है वो डॉट की फॉर्म में दिखा सकते हैं, ये दिखाया गया जैसे ये यूँ लाइन बनी, यहाँ पर रेजिस्टेंस वाला सिंबल डॉट दिखा दिया। तो इस तरह से इसको बनाते हैं। अब नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। तो सेमी ये क्या है कि एक सेमी कंडक्टर ट्रांसड्यूसर होता है thermistor, जिसका रेजिस्टेंस है वो टेम्परेचर के साथ में बहुत ज़्यादा चेंज होता है, बड़ा चेंज आता है रेजिस्टेंस के अंदर। तो इसके अंदर तीन टाइप के जो डायग्राम में तीन शेप दिखाई, एक तो रॉड टाइप की, एक डिस्क टाइप की और एक बीड टाइप की शेप्स में thermistor बनाए जाते हैं और उनके सिंबल भी मैंने आपको दिखा दिए। ज़्यादातर thermistor का जो रेजिस्टेंस है वो टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ में घटता है, रिड्यूस होता है। इन्हें एनटीसी टाइप के thermistor कहते हैं, नेगेटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट। इन्हें बनाने के लिए हम निकल, मैग्नीज, कॉपर, कोबाल्ट और अदर मटेरियल्स के ऑक्साइड यूज करते हैं। अब इसके बाद आते हैं कि इसको यूज कैसे, कहाँ करते हैं। thermistor को टेम्परेचर कंट्रोल या तापक्रम कंट्रोल और मेजरमेंट के लिए काम में लेते हैं, टेम्परेचर कंट्रोलिंग के लिए और उसको नापने के लिए। इसके लिए इनको या तो बाहरी सराउंडिंग्स में लगा देते हैं और सराउंडिंग्स के ऊपर के अंदर लगाने के बाद इसके ऊपर टेम्परेचर के इफेक्ट से इसका रेजिस्टेंस चेंज होता है और ये रेजिस्टेंस जो है इनको इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में लगा रखा होता हमने, तो ये रेजिस्टेंस चेंज है वो उस सर्किट के अंदर आउटपुट पर करंट या वोल्टेज को चेंज करता है। उस आउटपुट वोल्टेज को हम इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम में देते हैं जिसके प्रोसेस करके हम इसको यूज़ करते हैं। इसी टाइप से इंटरनली भी हम किसी thermistor में करंट फ्लो कराते हैं तो वो अंदर अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो टेम्परेचर बढ़ने की वजह से करंट में वेरिएशन आए, क्योंकि thermistor का रेजिस्टेंस चेंज होता है टेम्परेचर के साथ में। तो इस तरह से इनको यूज करते हैं। अब एक दूसरे टाइप के thermistor भी होते हैं जिनको पीटीसी बोलते हैं, पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट टाइप के thermistor. इसमें क्या होता है कि टेम्परेचर बढ़ाने के बाद, टेम्परेचर बढ़ाने से इनका रेजिस्टेंस बढ़ता है। तो इसके अंदर हम कौन सा मटेरियल यूज़ करते हैं, बेरियम टाइटेनेट टाइप में ज़्यादातर मटेरियल यूज़ करते हैं, जो कि सर्किट के अंदर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर अगर है उससे डिवाइस को बचाने के लिए यूज़ करते हैं। यानी बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होगा तो ये आपकी डिवाइस को बचा के, रेजिस्टेंस बचा के रेजिस्टेंस को बढ़ाएगा और उससे आपका जो सर्किट है उसको डैमेज होने से बचा लेता है। तो एग्जाम्पल के लिए हम यूज़ करते हैं ओवरलोड, ओवरलोड इलेक्ट्रिक मोटर के अंदर हम यूज़ करते हैं। तो इलेक्ट्रिक मोटर को सेव करने के लिए ये thermistor यहाँ पर काम में आता है। ओवरलोडिंग होने पर ये मोटर को बचा लेता है। तो इस तरह से हमने ये इस वीडियो के अंदर देखा कि एक thermistor जो है वो किस किस टाइप का हो सकता है, thermistor कैसे काम करता है, दोनों टाइप बता दिए, इसका सिंबल क्या है, इसका क्या यूज है। तो ये सब चीज़ें मैंने इसको विस्तार से बताने की कोशिश की। मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो के बारे में कमेंट, क्वेरी या फीडबैक जरूर लिखें। इस चैनल पर पहली बार जुड़ने वाले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो के बारे में कमेंट, क्वेरी या फीडबैक जरूर लिखें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।